और इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं मैनेजिंग एडिटर राणा यशवंत। आप राणा सर, आपने ये डॉक्यूमेंट्री आज देखी जिसकी चर्चा हर जुबान पर है। आपके लिहाज से ये डॉक्यूमेंट्री कितनी खास है और क्यों?
अनन्या, इस डॉक्यूमेंट्री को अगर आप देखती हैं तो लगता है कि चाहे दुनिया में जितनी बड़ी आपदा हो, अगर नेतृत्व बहुत संकल्प से भरा हुआ है, उसके पास योजनाएं सटीक हैं, तो फिर उससे निकलने के रास्ते मिलते हैं। यह डॉक्यूमेंट्री दरअसल एक बहुत बड़े देश की बहुत बड़ी त्रासदी से लड़ने का महायुद्ध है। एक ऐसी गाथा है जिसमें असंभव को संभव करने का संकल्प है और सच भी है। डॉक्यूमेंट्री बताती है कि जब दुनिया पर कोविड का हमला हुआ तो हाहाकार मच गया। अमेरिका, इटली, ब्रिटेन जैसे विकसित देश जो थे उनकी पूरी व्यवस्था चरमरा गई, ध्वस्त हो गई। उस समय भारत भय भरे दोराहे पर खड़ा हुआ था। दुनिया को ना तो इस वायरल का एंटीडोट पता था और ना ही उसका वैक्सीन पता था। ये डॉक्यूमेंट्री बहुत अच्छे से इस बात को बताती है। जाहिर है ऐसे में हर देश अपने लोगों को बचाने की कोशिश में लगा हुआ था और हलकान पड़ा हुआ था। उस समय भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खतरे को समझा ही नहीं, बल्कि 140 करोड़ के देश के लोगों को बचाने के विकल्प को भी समझा। यह वही था कि भारत अपना वैक्सीन बनाए, इसके अलावा कोई रास्ता था नहीं। जब अपने लोगों की जान की पड़ी हो और उनको बचाना बड़े-बड़े देशों के लिए मुश्किल हो रहा, उस समय भारत के लिए वैक्सीन कौन देता? ये एक बड़ा और यक्ष प्रश्न था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तब ये तय किया। आप डॉक्यूमेंट्री देखती हैं तो लगता है कि नहीं, इतने बड़े मुश्किल हालात में, इतनी बड़ी महामारी में एक आदमी जिसके पास देश की कमान है, उसको सोचना है, फैसले करने हैं, अपने देश के साधन संसाधन वैज्ञानिकों के लिहाज से एक वैक्सीन निकालनी है ताकि देश उससे लड़ सके, जिस बीमारी के बारे में कभी दुनिया जानती ही नहीं है। इस महामारी से लड़ने और नागरिकों को बचाने का जो रास्ता था वो यही था कि भारत अपना वैक्सीन बनाए। इसके लिए वैक्सीन के रिसर्च की खातिर सरकार ने 200 करोड़ रुपए, इस डॉक्यूमेंट्री में आप देखेंगे जो स्वास्थ्य मंत्री आज की तारीख में है वो कह रहे हैं कि 200 करोड़ रुपए अलॉट किए गए सिर्फ रिसर्च के लिए वैक्सीन के। प्रधानमंत्री रिसर्च करने वाले जो संस्थान थे उनके लगातार संपर्क में रहे। द वर्ल्ड डॉक्यूमेंट्री देखने के बाद लगता है कि प्रधानमंत्री ने कोरोना के खिलाफ वैक्सीन देश में बने इसकी खातिर किस तरह से रिसर्च कर रहे संस्थानों के साथ वो खुद लगे रहे। भारत में आखिरकार भारत बायोटेक और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने वैक्सीन बनाई। वैक्सीन बनने का रास्ता आगे भी चल रहा था दूसरे संस्थानों के जरिए, लेकिन वैक्सीन आई। अगर द वर्ल्ड डॉक्यूमेंट्री देखने के बाद पता चलता है कि सिर्फ वैक्सीन बना लेना भले एक बड़ी कामयाबी हो उस समय, मगर इतने बड़े देश में उस दौर में जब इंसान इंसान से भाग रहा था, सबकी जान की पड़ी हुई थी, अपने अपनों को नहीं पूछ रहे थे, एक बड़ा खतरा हर समय मंडरा रहा था, वैक्सीन का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हो, यह बहुत बड़ा सवाल था। और उससे बड़ी चुनौती या चैलेंज ये था कि इतने बड़े मुल्क में जहां दूर दराज के गांव तक जाना भी आसान नहीं, लोगों को वैक्सीन कैसे दिलवाई जाए। वैक्सीन का डिस्ट्रीब्यूशन, ट्रांसपोर्टेशन, वैक्सीनेशन, ये 140 करोड़ के देश में आसान काम नहीं था। ये बहुत बड़ा प्रश्न था और बहुत बड़ी चुनौती थी। डॉक्यूमेंट्री जब आप देखती हैं तो लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस तरीके से दिन रात लग करके एक पूरा सिस्टम खड़ा करवाया, जिसके चलते देश के लोगों को वैक्सीन लगाई गई। वे फ्रंट वॉरियर्स का उत्साह बढ़ाते रहे। घर में बैठे जो लोग थे डर, डर और साध में घिरे हुए थे, उनके लिए कभी घंटी बजाने तो कभी टॉर्च जलाने की तरह का इवेंट करवाते रहे ताकि माहौल सामान्य रहे। सबसे बड़े खतरे में देश के लोगों का हौसला बना रहे। अस्पताल में काम कर रहे डॉक्टर्स और बाकी स्टाफ से लेकर के फ्रंट वॉरियर्स देश सेवा की भावना से लोगों को बचाने और वैक्सीन लगाने के अभूतपूर्व काम में लगे रहे। इसके लिए प्रधानमंत्री कई तरह से रास्ते खुद ईजाद करते रहे, लगे रहे कि देश के लोगों का मनोबल नहीं टूटे। जो लोग लगातार फ्रंट पे लड़ रहे हैं, फ्रंट वॉरियर्स हैं, जान बचाने में, वैक्सीन देने में, उनका हौसला नहीं टूटे, उनके भीतर देश की भावना, सेवा की भावना जो है वो लगातार उसका अलग जगह रहे। और यह पूरी डॉक्यूमेंट्री बताती है कि नरेंद्र मोदी का संकल्प और देश के लोगों को बचाने की खातिर उन्होंने जिस जिस तरह के विकल्प अपनाए, इन दोनों ने बहुत काम किया है। देश का नेतृत्व सक्षम, दूरदर्शी और संकल्प से भरा हो तो बड़ी से बड़ी आपदा से भारत जैसा जनसंख्या के लिहाज से बहुत बड़ा देश निपट ही नहीं सकता है, बल्कि उससे बाहर निकल भी सकता है। ये डॉक्यूमेंट्री इस बात का सबूत रखती है।
बिल्कुल, फिलहाल के लिए बहुत बहुत शुक्रिया इस खास जानकारी के लिए, क्योंकि इस अगर हम डॉक्यूमेंट।